देखिए, आज का एक और हमारा बड़ा ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर चार है कि अलैंगिक जनन की अपेक्षा लैंगिक जनन के क्या लाभ है। प्रश्नों को बड़ी गहराई से समझिएगा, क्या कह रहा है कि जो अलैंगिक जनन है उसकी अपेक्षा, उसकी तुलना में लैंगिक जनन के क्या लाभ है, अर्थात ये लैंगिक जनन क्यों ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो इसका आंसर देखिए। देखिए सबसे पहले तो आप ये समझिए कि जो अलैंगिक जनन है इसमें केवल एक जनक भाग लेता है और लैंगिक जनन में दो जनक भाग लेते हैं। ठीक है, तो जब इसमें एक जनक भाग लेगा तो इसकी जो संतान है उसमें विभिन्नता नहीं आएगी, और इसमें दो जनक है तो इसकी संतान में विभिन्नता आएगी। ठीक है, तो इसी तरह इसमें विकास की संभावना भी कम रहेगी और इसमें विकास की संभावना अधिक रहेगी। और तीसरा क्या है कि इसके द्वारा जो उत्पन्न संतान है, किसके द्वारा, अलैंगिक जनन के द्वारा, चूंकि इसमें एक जनक है तो इसके द्वारा जो संतान उत्पन्न होगी उसमें बदलते हुए वातावरण को सहन करने की क्षमता भी नहीं होगी। ठीक है, और इसमें होगी। तो जो लैंगिक जनन के लाभ है वही आपको यहाँ लिखना है। तो आप पहले तो इसकी हेडिंग डाल दीजिएगा कि अलैंगिक जनन की अपेक्षा लैंगिक जनन के निम्नलिखित लाभ है। ठीक है, क्या की जगह आप लिख दीजिएगा आप निम्नलिखित लाभ है, और फिर लिख दिएगा नंबर एक, इसके द्वारा जो भी संतान उत्पन्न होती है उसमें बदलते हुए वातावरण को सहन करने की क्षमता होती है। देखिए किसके लाभ लिख रहे हैं अपन, लैंगिक के, और इसमें विकास की क्षमता बनी रहती है या होती है, इसमें विभिन्नता की क्षमता भी होती है। बड़ा ही सिंपल प्रश्न है, पर मैंने बाकायदा आपको समझाने का प्रयास प्रयास किया है। ठीक है, अब आप इसे अपनी कॉपी में नोट कीजिएगा, और यदि आपने पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाकर दूसरे प्रश्नों को भी देख सकते हैं।